नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल agro mart Gwalior पर। मैं अजीत किरार फिर से आपके लिए एक नई वीडियो लेके आया हूँ। किसान भाइयों, आज बात करेंगे FMC कंपनी के coragen प्रोडक्ट के बारे में। coragen के अंदर कौन सा टेक्निकल पाया जाता है, इसका प्रयोग कौन कौन सी फसलों पर किया जाता है तथा यह कौन कौन से कीटों को कंट्रोल करता है, इसको फसल की कौन सी अवस्था पर डालना सबसे उचित माना जाता है तथा इसका फसलों पर कैसा प्रभाव देखने को मिलता है, इसका डोज क्या है, कौन कौन सी पैकिंग साइज में मार्केट में आता है तथा इसका मार्केट रेट क्या है। किसान भाइयों, इस वीडियो को आपको पूरा देखना है तभी आपको सही और पूरी जानकारी मिल पाएगी। किसान भाइयों, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। coragen के अंदर क्लोरेंट्रानिलिप्रोल 18.5 परसेंट एस सी फॉर्मुलेशन में पाया जाता है। यह दवा एस सी फॉर्मुलेशन में होने के कारण पौधे के संपूर्ण भाग में बहुत जल्दी फैल जाती है और पौधे को एक मजबूत सुरक्षा प्रदान करता है। जानते हैं किसान भाइयों, coragen कौन कौन सी फसलों में प्रयोग किया जाता है। coragen को आप सब्जी वाली फसलें जैसे टमाटर की फसल में प्रयोग कर सकते हैं, बैंगन की फसल में कर सकते हैं, भिंडी की फसल में कर सकते हैं, गोभी की फसल में प्रयोग कर सकते हैं, सेम की फसल में प्रयोग कर सकते हैं आदि सभी प्रकार की सब्जी वाली फसलों में coragen ka upyog आप कर सकते हैं। अनाज और दाल वाली फसलों की अगर बात की जाए तो आप धान की फसल में coragen का इस्तेमाल कर सकते हैं, गन्ने की फसल में कर सकते हैं, सोयाबीन में कर सकते हैं, मूंगफली में कर सकते हैं, उड़द की फसल में कर सकते हैं, मूंग की फसल में कर सकते हैं, चने की फसल में कर सकते हैं, मटर की फसल में कर सकते हैं, कपास की फसल में कर सकते हैं आदि सभी प्रकार की फसलों में coragen दवा का स्प्रे आप कर सकते हैं। जानते हैं किसान भाइयों, coragen कौन से कौन से कीटों को कंट्रोल करता है। coragen फली छेदक कीट को अच्छे से कंट्रोल करता है, सूट बोरर और फल छेदक को अच्छे से कंट्रोल करता है, डायमंड बैक मॉथ को कंट्रोल करता है, अमेरिकन बॉलवॉर्म को कंट्रोल करता है, कैटरपिलर को कंट्रोल करता है, तना छेदक और पत्ता लपेटक को कंट्रोल करता है, सेमी लूपर को कंट्रोल करता है, स्टेम फ्लाई को कंट्रोल करता है, गर्डल बीटल को कंट्रोल करता है, टॉप बोरर को कंट्रोल करता है, अर्ली सूट बोरर को भी अच्छे से कंट्रोल कर लेता है। किसान भाइयों, FMC कंपनी का coragen लगभग सभी प्रकार की इल्लियों पर कंट्रोल करता है। किसान भाइयों, coragen का स्प्रे करते समय विशेष सावधानी आपको रखनी है। फूल आने की अवस्था पर coragen का स्प्रे नहीं करना चाहिए, क्योंकि फूल वाली अवस्था पर स्प्रे करने से फूल मर जाता है। coragen दवा पौधे के अंदर गर्माहट पैदा करती है, जिससे फूल गिर जाते हैं और उत्पादन में भी गिरावट देखने को मिल सकती है। अतः फूल आने की अवस्था पर coragen का स्प्रे नहीं करना है। coragen का स्प्रे फसलों में फूल आने से पहले करना उचित माना जाता है, जिससे फसलों पर कोई भी प्रतिकूल प्रभाव देखने को नहीं मिलता है। जानते हैं किसान भाइयों, coragen के डोज के बारे में। coragen का डोज अलग अलग फसलों में अलग अलग हो सकता है, पर इसका एक अनुमानित डोज 60 एम एल प्रति एकड़ माना जाता है। अब जानते हैं किसान भाइयों, coragen की पैकिंग के बारे में। coragen की पैकिंग मार्केट में 10 एम एल, तीस एम एल, साठ एम एल, एक सौ पचास एम एल, तीन सौ एम एल, छः सौ एम एल की पैकिंग में मिल जाएगी। अब जानते हैं किसान भाइयों इसके रेट के बारे में। coragen का रेट मार्केट में आपको 1800 से 2000 रुपये के बीच में 150 ml की पैकिंग में मिल जाएगा। coragen का रेट छोटी पैकिंग में महंगा मिलता है। आप अगर 150 ml की पैकिंग से बड़ी पैकिंग लेते हो तो आपको इससे सस्ता रेट मिल सकता है। पैकिंग साइज के आधार पर रेटों का निर्धारण किया जाता है। किसान भाइयों, coragen का स्प्रे करते समय कुछ विशेष सावधानियां रखनी है। coragen का स्प्रे करते समय स्प्रे करने वाला व्यक्ति बीमारग्रस्त नहीं होना चाहिए। स्प्रे करते समय शरीर पर अच्छे से सरसों का तेल लगा लें और साफ सुथरे कपड़े पहनकर और मुंह पर गमछा या मास्क पहनकर ही स्प्रे करना चाहिए। coragen का स्प्रे हवा की दिशा में ही करना चाहिए, विपरीत दिशा में स्प्रे ना करें। coragen कीटनाशक बच्चों की पहुंच से दूर रखें। coragen का स्प्रे करते समय 150 से 200 लीटर साफ पानी प्रति एकड़ लेना उचित माना जाता है। फूल वाली अवस्था में coragen का स्प्रे नहीं करना चाहिए। coragen का स्प्रे आपको फुहार वाली नोजल से ही करना चाहिए। किसान भाइयों, मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दें। जय हिंद, वंदे मातरम।